Hello friends, BSc second semester chemistry. तो आज हम इसका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रफ विधि द्वारा एल्डोहेक्सोज को एल्डोपेंटोज में कैसे परिवर्तित करेंगे, ठीक है। तीन मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप ना कीजिएगा। तो चलो देखते हैं रफ विधि द्वारा आप कैसे एल्डोहेक्सोज को एल्डोपेंटोज में परिवर्तित कर सकते हो। बीएससी सेकंड सेमेस्टर का है क्वेश्चन, ठीक है। रफ विधि द्वारा एल्डोहेक्सोज को एल्डोपेंटोज में परिवर्तन, ठीक है। Conversion of aldohexose into aldopentose और रफ सिंथेसिस, ठीक है। तो देखो पढ़ो पहले थ्योरी फिर समझाते हैं। तो उच्चतर एल्डोज को निम्नतर एल्डोज में रफ सिंथेसिस द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है। क्या कहा गया? उच्चतर एल्डोज अर्थात हायर एल्डोज जिस पे कार्बन की संख्या ज़्यादा हो, ठीक है। निम्नतर एल्डोज अर्थात लोअर एल्डोज, ठीक है, ये मतलब है इसका। स्टेप फर्स्ट पे आपको ग्लूकोज लेना है, उसका ऑक्सीडेशन करके ग्लूकोनिक एसिड बनाना है। फिर क्या करना है स्टेप सेकंड पे, ग्लूकोनिक एसिड का कैल्शियम साल्ट लेना है, ठीक है, कैल्शियम साल्ट बना लेना और फिर फेरस सल्फेट की उपस्थिति में हाइड्रोजन परऑक्साइड किससे ऑक्सीकृत करना है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा और एराबिनोज बनेगा। तो एराबिनोज आपका देखो अब समझाते हैं पूरा। तो रफ सिंथेसिस देखो इसके द्वारा हमें करना क्या है, एल्डोहेक्सोस से एल्डोपेंटोज बनाना है। देखो एल्डो का मतलब आपका एल्डिहाइड, ठीक है। तो ऐसा कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट होता है, तो ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिस पे एल्डिहाइड ग्रुप होता है वो एल्डोज एल्डोज कहलाता है। क्या कहलाता है? एल्डोज कहलाता है। तो इसमें हेक्सोज है, इसका वाला छः कार्बन वाला एल्डोज, पेंटोज तो पाँच कार्बन वाला एल्डोज, ठीक है। तो ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिस पे एल्डिहाइड ग्रुप, एग्जाम्पल के तौर पर एल्डोहेक्सोज ग्लूकोज हो गया और एल्डोपेंटोज एराबिनोज हो गया, ठीक है। ग्लूकोज में छः कार्बन और एराबिनोज में पाँच कार्बन। तो चलो करते हैं कन्वर्जन। तो लिखते हैं एल्डोहेक्सोज से एल्डोपेंटोज। तो हमें लेना क्या है सबसे पहले ग्लूकोज को। ग्लूकोज का formula C H O C H O H का होल फोर, या आप ऐसे लिख सकते हो सी एच ओ एच और सी एच ओ एच का होल थ्राइज और नीचे सी एच टू ओ एच। तो इसे तो पहचानते ही होगे, ग्लूकोज है ये पूरा, ठीक है। ये आपका ग्लूकोज हो गया। अब इस ग्लूकोज का देखो स्टेप फर्स्ट में ही बताया था, ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करके ग्लूकोनिक एसिड बनाना है। तो ऑक्सीडेशन का मतलब इसकी क्रिया ऑक्सीजन से करनी है, तो ऑक्सीजन से कर दो और उपस्थिति ले लो ब्रोमीन और जल की, ठीक है। ब्रोमीन और एच टू ओ की आपको उपस्थिति ले लेनी है, जिससे आपका होगा क्या, यहाँ पे आपका ये जो एच ओ है इसके बीच में एक ऑक्सीजन लग जाएगा। देखो C double O H C H O H और नीचे सी एच ओ एच का होल थ्राइज और आपका फिर क्या हो जाएगा सी एच टू ओ एच, ठीक है, सी एच टू ओ एच। इसी का नाम होता है ग्लूकोनिक एसिड या कह सकते हो ग्लूकोनिक अम्ल, ठीक है। तो सिंपल ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन हुआ, ग्लूकोनिक एसिड बन गया, यही था स्टेप फर्स्ट। अब अगला स्टेप आपसे कहा गया है, देखो ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन ग्लूकोनिक एसिड, अब कहा गया ग्लूकोनिक एसिड का कैल्शियम साल्ट बनाकर फेरस सल्फेट की उपस्थिति में हाइड्रोजन पेरोक्साइड से क्रिया।
तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसका इसका हम लोग क्या करते हैं, जो ग्लूकोनिक एसिड बना इसका देखो हम लोग क्या करते हैं, इस पर पहले इसका कैल्शियम साल्ट बना लेते हैं। तो इसकी क्रिया कैल्शियम कार्बोनेट से करते हैं, जिससे यहाँ से सी डबल ओ एच जो देख रहे हो इसकी हाइड्रोजन की जगह आपका कैल्शियम लग जाएगा। देखो कैसे सी डबल ओ और आपका यहाँ पे कैल्शियम, और क्या बचेगा सी एच ओ एच, और नीचे आपका सी एच ओ एच का होल थ्राइज और सी एच टू ओ एच। तो ये calcium salt of calcium salt of gluconic acid है, ठीक है। तो यहाँ पे कैल्शियम है सी ए, ठीक है, कैल्शियम आपका यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये आपका C double O C A हो जाएगा, ठीक है। तो ये है calcium salt of gluconic acid, ठीक है। अब क्या करते हैं अगले स्टेप पे, अगले स्टेप पे इस calcium salt of gluconic acid की क्रिया हाइड्रोजन परऑक्साइड और फेरस सल्फेट F E S O four की उपस्थिति में क्रिया करते हैं, जिससे आपका एराबिनोज बनेगा। तो देखो एराबिनोज कैसे बनेगा, ये जो सी डबल ओ देख रहे हो ये सी ओ टू ग्रुप आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है, और एच टू ओ भी आपका यहाँ से बाहर निकलेगा और बनेगा क्या एराबिनोज। तो देखो कैसे यहाँ पे आपका C H O C H O H का होल थ्राइज और नीचे C H two O H, ठीक है, पाँच कार्बन का होता है एराबिनोज, आसानी से एल्डोपेंटोज बन जाएगा, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड और जल भी बाहर निकल गए। तो ये क्या बन चुका है एराबिनोज। तो देख सकते हो एराबिनोज बन चुका है, ग्लूकोज से arabinose, glucose aldohexose arabinose aldopentose, ठीक है। तो ग्लूकोज का oxidation gluconic acid, calcium carbonate से क्रिया calcium salt of gluconic acid. फिर देखो ये जो calcium salt of gluconic acid बना, इसका क्या किया हमने, हाइड्रोजन परऑक्साइड और फेरस सल्फेट में क्रिया की, एराबिनोज बन गया। तो भैया ये था आपका एल्डोहेक्सोस से एल्डोपेंटोज का निर्माण, आसानी से कर सकते हो। और भी आपको पूरी यूनिट कंप्लीट है बीएससी सेकंड सेमेस्टर की, जाके वीडियो भी देख सकते हो, ठीक है। तो छः कार्बन वाला था, वो पाँच कार्बन वाला। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना। Okay, thanks for watching this video.